You are watching KidstudioIndia. Please like, share and subscribe. एक समय की बात है जब आर्कटिक और अंटार्कटिक के बर्फबारी क्षेत्रों में अनूठे प्राणियों का एक अद्वितीय समूह बसा था। इसमें भारी polar bears थे, जिनके साथ उनके परिवार के सदस्य भी थे। ये विशाल प्राणी ठंडी सुंदरता के साथ बर्फीले परिसर में राज करते थे, समुद्र में तैरते हुए और सीलों का शिकार करते हुए। उनके परिवार ने इस अद्वितीय जगह को अपने घर बना लिया था। साथ ही थे wolves, तेज और चुस्त, जो एक बड़े झुंड के साथ घूमते थे। उनके परिवार ने बर्फ से ढके जंगलों को अपना घर बना लिया था और साथी संगी के साथ एक दूसरे की रक्षा की। foxes चतुर और अनुकूल, बर्फ में छलांग लगाती थीं और अपने छोटे परिवार के साथ बर्फीले मैदानों में खेता बनाती थीं। रात्रि में उल्लू आकाश में उड़ते थे। उनके बड़े पंख उन्हें आसानी से उड़ान भरने में मदद करते थे। उनके परिवार ने अपने बच्चों को रात्रि में सुरक्षित रखने के लिए एक ऊंचे पेड़ पर अपना घर बना लिया था। reindeer भी अपने बड़े संगी के साथ मिलकर बर्फीले मैदानों में घूमते थे और उनके छोटे बच्चे खेता बनाते थे। polar चीता कुशल और अपरिग्रह एक औरत के साथ अपना परिवार बना लिया था और उन्होंने बर्फीले क्षेत्र में बहुत सा शिकार किया। पेंगुइन्स भी समुद्र के किनारे पर अपने समृद्धि भरे परिवार के साथ एक समृद्धि बना रखे थे, जहां उनके छोटे पेंगुइन बच्चे खेता बनाते थे। एक दिन जब एक अचानक बर्फबारी आंधी आई, सभी प्राणियों ने अपने परिवार को सुरक्षित रखने के लिए मिलकर काम किया। polar bears ने अपने विशाल बूटियों से अपने छोटे बच्चों को बचाया, wolves और foxes ने अपने जंगली डोमेन में सुरक्षित रखा और उल्लू ने अपने बच्चों को उच्च पेड़ पर ले जाकर सुरक्षित बनाया।
समुंदर बर्फ से ढक रहा है। हमें बाहर जाना होगा और कुछ सील की शिकार करना होगा।
हाँ, हमें सुनिश्चित करना है कि बच्चों के पास सर्दी के दौरान पर्याप्त खाने का हो।
बर्फ बढ़ रही है। चलो समूह इकट्ठा करें और शिकार के लिए जाएं। हमें सभी के लिए खाना ढूंढना होगा।
सहमत हूँ। तूफान के घने अंश में डेन हैं जो ठंडी से बचाव प्रदान करेंगे।
बर्फ बढ़ रही है। चलो एक आरामदायक बरादरी बनाएं ताकि गर्मी रख सकें। छोटे बच्चों को ठंड से सुरक्षा की आवश्यकता है।
अच्छा विचार है। हम देखभाल बारी बारी से कर सकते हैं।
तूफान आ रहा है। हमें एक मजबूत पेड़ का पता लगाना चाहिए जिस पर रुक करके प्रेय की तलाश की जा सकती है।
हमारा उच्च शाखाओं में बसा घर उच्च ठंडे हवाओं से उल्लुओं को सुरक्षित रखेगा।
बर्फबारी खाने को मुश्किल बना रही है। चलो हरीट क्षेत्र की ओर हरीट बचाएं जहां कुछ घास हो।
सहमत हूँ। हमें सबको पोषित और गर्म रखना है।
तूफान शिकार के लिए चुनौती है। चलो मिलकर शिकार का पता लगाने के लिए काम करते हैं। टीम वर्क हमें आगे बढ़ने में मदद करे।
समुद्र बढ़ रहा है। हमें गर्मी बचाने के लिए सबको संगत में चिपका रहने के लिए होड़ना बनाना होगा।
हाँ, एक टाइट समूह बनाएं। हमारी गर्मी हमें कठिनाइयों का सामना करने में मदद करेगी।
बहुत ठंड है मामा।
धैर्य रखो छोटे।
हम एक दूसरे को ठंड से सुरक्षित रखेंगे जब तक तूफान नहीं जाता।
बर्फ इतनी गहरी है।
हमें समर्पित होना होगा। आगे बढ़ने के लिए ट्रैक्स का पालन करें और एक रास्ता ढूंढना होगा।
भगवान का धन्यवाद, तूफान गुजर गया और हमारी टीम ने हमें ठंडक से बचाया। हमें आगे भी एक टीम के रूप में काम करना चाहिए। यही हमारा भविष्य होगा।
Thank you for watching KidstudioIndia. Please like, share and subscribe.